नमस्कार IBC 24 के खास कारिक्रम जन कारवा में आप सभी का स्वागत है। एक काफी एतिहासिक और काफी महत्वपून जिला है। करने की शपत को दोहराएं। आप सभी से अनुरोध हैं आप लोग अपने अपने स्थान पर खड़ो कर अपना दाहिना हाथ आगे करें। और मेरे साथ लोगतंत्र को मजबूत करने की शपत को दोहराएं। हम भारत के लोग ये शपत लेते हैं कि आगामी विधानसवा चुनाओं में जाती धर्म और शेत्र से उपर उठकर उचित और सही उमीदवार को चुनेंगे और लोगतंत्र को मजबूत करेंगे। जय हिन जय भारत आप सभी का शुक्रिया आप लोग पुन्हा अपना अपना स्थान ले सकते हैं। अगर हम धार की बात करें तो धार एक इतिहासिक नगरी है और इस नगरी में अगर हम राजनेतिक समिकरण की बात करें तो करीब यहाँ पर साथ विधानसवा सीते हैं और साथ में करीब यहाँ पर पांच जो है वो कॉंग्रेस की है और दो जो है वो बीजेपी की है आपको बता दे पूर्स प्लीज आप लोग रुख जाएए अगर हम बात करें तो यहाँ पर कुछ समय पहले तक लोगों का जो भरोसा था वो भाजपा पर काबिस था लेकिन अभी पिछले समय से यहाँ पर लोगों ने अपना जो भरोसा है वो कॉंग्रेस का जताया है जो सड़क, पानी, बिजली, सिक्ष्य और स्वास्त की होती है साथ ही जो जन प्रतिनिदियों ने इन लोगों से वादे किये थे उस पर वे लोग कितने खरे उतरे हैं इन तमाम मुद्दों की चर्चा अब हम शुरू करते हैं और सबसे पहला सवाल हम उनहीं से करते हैं जि जब कांग्रेस की सरकार थी उस समय हमने सोगाते दी थी कर्ज माफ की दी थी किसानों को कर्ज माफ किया था कमल लाज जी ने जो यहाँ पर जो डाइवसन का जो था कितनी हा जो रजिश्टियां होती थी दस साल हमारी जो आदिवासी मतलब सामाने लोगों को जो जमीनों के उसे डाइवसन नहीं होता था रजिश्टियां होती थी और भी जैसे कि पितंबूर उद्योग की छेत को बढ़ाने के लिए उन्होंने किया था रोजगार की उन्होंने बात करी थी कि अगर यहां पर उद्योग लगेंगे और ज्यादा ज्यादा हम रोजगार देंगे अगर हम बात करें तो साथ में से पांच विधायक जो है वो कॉंग्रेस के हैं तो उन विधायकों ने क्या सोगात दिये क्या उससे लोग खुश है हम यह जानना चाहरें नहीं हमारे विधायों के ने सोगात देना के प्रयास किया था लेकिन बीच में हमारी कमलाजी सरकार को भारती जनता पारिटी के लोगों ने उनके शिवराज सिंगी ने खरीद के जो सरकार गिरा दी ती इसलिए हमारे जो है पाच विदायक है वह इमांदारी से इमांदारी से जनता का कारी कर रहे हैं और विदायकों-पाचों-थ अबीवी हमारे जिस्तकार उन्होंने विकास किया है साथोह सीड कंगरेश की जीतेएगी वापास आपसे जाना चाहूंगी कि क्या सौगाते ऐसी दी है जिसके कारण कॉंग्रेस बहुत खुश है और कॉंग्रेस के कारण यहां के लोग खुश है पंद्रा मैने की सरकार में मानने कमल नाजी ने पच्चिस हजार कन्यादान रुयोजना को एककान अजार उपे दिये पंद्रा सो मेरे विधान सबा में पंद्रा सो नप्य जोड़े दामनोद में विवा करवाए के विधायकों ने क्या सवगाते दी हैं यहां के विधायकों कुछ नहीं दिया कारम डेम सुनो यह बास सुनो में मेरी बास करेंगे बास सुनो कारम डेम मत्य प्रदेश का कारम डेम घोटाला मत्य प्रदेश का कारम डेम घोटाला तिन सो पांच करोड रुपय का में में मॉपया लोगों की जो बात है والदेश का अखता रही यह क्राप लोगों यह पर अन्युक्राइट कैने रखते हैं तुम आप इनकी पातों सामने यह गलत गलत जा चल रही है ओडे मना तो किस परकार से मना उसमें एफायर हो चुकी है और जा चल रही है इनों ने जितने भी आप जो प्रस्ट पूछ रहे था आप यह जो बोलने सारे 15 महीने इनको मोगा दिया था इन्होंने एक काम नी किया है जो वादे इन्होंने किये थे किसानों के करजे माप करेंगे वो नहीं किये रोजगार को भत्ता देने का वो नहीं किया साथ ही साथ इन्होंने बोलाता कि समूओं के करजे माप कर देंगे इन्होंने लाल पीले भाम बढ़ाये थे वह नहीं किये यह तो मुख्यमंत्री शिवरास तिंग्ट कारण जानना चाहेंगे कि कारण डैम में 305 करोड रुपे के घोटाली की बात आई और उसके उपर आपका सावाल गलत है 305 करोड के घोटाली की बात नहीं है प्रदेश सरकार आप देखोगे दिल्ली में जित्ते घोटाले कांग्रेस ने करें है ब्रश्टाचार कमलाज जब था तो अड़्डा बन चुका था बिल्कुल ट्रांस्पोर का आपने देखा होगा और इसलिए कि रिए कि किसी की सुनते नहीं ते सिर्फ ब्रश्टाचार करते हैं आप पर सवाल उठकर आया है कि ब्रश्टाचार आप लोग करते थे ब्रश्टाचार बाजपार नहीं ब्रश्टाचार कॉंग्रेस करती है अगर ब्रष्टाचार भारती जंदा पारिटी ने किया अभी उन्हों बल्ला बहुन पहुन में वह अग लग ई रिकार्ट खतं करने के लिए आग लगाई गही है जो बारती जंदा पार्टी ने जो इतनी तब रच्चाचार किया था उनको पता चल गिया कि कांग्रेश की सरकार 6 माइने के अंदर कांग्रेश की सरकार बन रही है इसलिए उन्होंने वहां सत्पूरा भवन में आग लगई और उसको रिकार्ट को जलाने का खतम दाश्च कर प्रियार आप लोगों पर एक बार फिर सवाल आया है कि सट्पूरा भवन में आग लगी है ये भाजपा की करतूत ने जान करके किया है आप है प्रकर्ति में कुछ होता है ना तो इनको ऐसा ही लगता है यादि तूफान भी आई तो इनको बाज़पा दिखती है किसी के यह सब काम इनने किये हैं इसलिए अवोल रहे हैं आपको लगता है कि सद्पूडा में जो आग लगी है कि आपको लगता है सद्पूडा में जान करके किया है यह एक विप्दा है इस समय की संक्रणगडी में कांग्रेस पार्टी को भी भारती जंता पार्टी का साथ देना चीए और आई हुई मद्यप्रदेश की साब्दा में सरकार को साथ निभा के देना चीए तीन प्रकार के कारे टेकनिकल याँ पर थोड़ी देर पहले हमें कई सारी सौगाते गिनाई थी उन्होंने कहा था कि कर्दा माफ किया घा था किसानू का इस बामले में आप क्या कहेंगे कि क्या सही में करजा माफ हुआ था 2018 के विदान सभा के चुनाओं में कमल नाजी ने कहा था हम दो लाग रुपे के किसानों का करजा माफ करेंगे युवाओं को चार जार रुपे रोजगार बत्ता देंगे महिला सास्वाइटा समू का करजा माफ करेंगे एक भी ऐसा किसानी है जिसका दो लाग रुपे का करजा माफ हुआ एक युवाओं में है जिसको चार जार रुपे रोजगार बत्ता मिला हो एक बहुत सास्वाइटा समू ने है जिसका करजा माफ हुआ हो और अभी वर्तमान में कली शिवरा सिंग जी चुहान ने कमलनाजी ने जो पाप किया था किसान जो डिभाल्टर हो गयते हैं उनके अप्याज माब करने का काम दो हजार एक सो अटाइस किलाड रुपे शिवरा जी ने माब किया शार रहेंगे उनका कोन्ग्रेस मैं व्कारह जाना चाहेंगे रुख जाएंगे रुक जाइए ने किया यहां पर गोटाल ले कियी है उसका जो जो काम है वो अप बीजेपी ने किया है कहल जो शिवराजमारत ओल दियेंगे विजेपी ने कुछ नहीं कि रहा है बच्यां चार चला जरा है कांग्रेस ने माफ करने का ने कहा था करजा लेकिन कोई यहां पे इतने युवा है विजेपी ने 15 साल ने कितने रोजगार दी यह पूछ लिजाब आप अभी करदा माफ कर रहे हैं क्या कॉंग्रेस ने करदा माफ किया था इनके मंत्री कमल पठेल ने माना है कि करदा माफ हुआ है यह गलत स्टेट्मेंट कर रहे हैं कांग्रेस के पास मुद्देनी और अभी वर्तवान के अंदर मानी मुख्यमंत्री जी ने बारा हजार करोड रुपे किसानों काम रिंड माफ किया है जो डिफार्टर हुए थे इन्हेंनों ने इन्हेंनों एक दो तीन चार बाद शे साथ आट नो दस करके घंदी करने के बाद रहूल गांदी ने की ती लेकिन चले गए और इसने नुजर सरकार भी चली गए इनकी अब आग्मी पार्टी के लोगों से भी जानना चाहेंगे कि क्या सही में कॉंग्रेस ने जो करदा माफी की बात की थी वो हुआ था और आप जो पीजेपी तावे करी कि शिवराची ने करदा माफ किया है क्या आप इस सब में सहमती रखते हैं कि एक बात मैं कहतू दोनों पार्टी की लोगों से कहना चाहूंगा यहां पर हम लोग कोई जगड़ा लड़ाई करने के लिए खटे नहीं हुए एक्च्छ वैं हमें बात मुद्दह की करने चाहीए और यह आपस में से लड़ते रहेंगे कोई माया धार करने के लिए घटे नहीं भी है करजा माफ करने की बात ओतों अभी तक के तो देखने में नहीं आ है कि कि Rubri का रुवस्ता को दूरुरूश करना है तो अजसे सौज़कों अब किसान भाई कुछ कहना चाहेंगे क्या आप लोगों का कर्जा माफ हुआ था नहीं हुए उस बारे में क्या कहेंगे खड़ों के बात करिए अभी तक कर्जा माफ नहीं हुआ क्या कर्जा माफ हुआ था निन्यानुए हजार निन्यानुए हजार आच सो दस रुपे मेरा कर्जा माफ हुआ था लास्ट टाइम कमलनात की सरकार में सिवराज के परिवार के कर्जा माफ हुआ हैं से पूछा पहले कि सिवराज के परिवार के कर्जा माफ हुआ थे पूरो मंत्री थे उनके पती के कर्जा माफ हुआ है दो लाग का कर्जा माफ हुआ है हमने आगे बात करेंगे अब यहाँ पर एक सबसे बड़ा जो मुद्द नहीं मिल रहा है जै जोहर मैं कांग्रेश हो या बीजेपी हो मैं दोनों पार्टियों से पुछना चाहता हूँ विगत सालों से इन्हों ने ट्राइबल सब प्लान का जो पेसा हा रहा है वो कहां यूज किया है एक है नल जाल यूजना के प्रणा की बात करते हैं कहीं टंकी है तो वहां पर दीन है नल है तो उसमें पानीं है कहीं कहीं ने कहीं आप यहाँ से पांच किलो म्यां मिलता होता तो पार्शान नहीं होते हैं पानी सही में नहीं मिल रहा है मैं विजेपी के लोगों से कह देना चाहता हूँ कि आप जाके ग्रॉंट पे देखिए बहुत बेकार इस्तिती होते आ रही है आप समझिए मैं आपको सिदह सिदह कहना चाहूंगा आज आपकी विधाय के आपसे पूछना पड़ेगा न धार म देखिए मैडम नलजल की स्थिती यह थी कि नगर पालेका के असी असी लाग के टेंकर लगते थे आज इस्थिती यह है कि एक रूपे का टेंकर भी नहीं बढ़ना पड़ता यदा कदा कभी आवश्यक्ता हो फिर लोग प्यासे क्यों मर रहे क्यों शिकाए नहीं मर रहे है प्यासे नहीं मर रहे हैं जो व्यवस्ता है उसके अंदर भी हमारे लगातार पानी जा रहा है दिलावरा का 28 करोड का योजरा का पानी जा रहा है नर्दा का पानी ओनलाइन प्रोजेक्ट में कर दो सबकर्इब लोगों से जानना चाहेंगे क्या हैं कि में बताता हूँ वास्तमित आमे नाल जल योजना पानी दिलकुल है आदिवासी जीरियों से और उससे पानी लाने के लिए मजबूर है करम तलही में नाम बता देता हूँ वह महां बेल तलवारा उसके बाद में चाहिडी पूरा आपने कई न्यूजे के पढ़ना ला कई जगे चक्का जाम करके पार कशाल बंग्रेड या बिल तलवारा यह लेकिन ग्रावी इन शेत्रों में पानी नहीं है क्या कहेंगे इस बारे में सब्दूर पानी है यह जीतने बोल रहे हैं क्योंकि इन्हों ने ना तो 24 घंटे बिजली दिये तो भारती जंदा बाल्दी ने दिये और पानी दिया है तो हमारा प्रदान मंत्री मोधी ने गाउ लेकिन कितने समय से हापन मेडिकल कॉलेज के बात चल रही है अभी तक काम नहीं शुरू हुआ है मेरा कीना है हमने रत लाम में पास में खोल दिया है हमने इंदोर में खोल दिया है प्रदेह कितने साल से तीन तरन से पिछले 20 सालों से भारती जनता पार्टी की सरकार मध्रपदेश में वो युवा आठा से उननिस साल का हो गया है वो कॉलेज जाना चाहरा है धार जिला मुक्याले आदिवासी मुक्याले है यहां तक ये लोग सिर्फ गोष्णाय करते रहे इंजिनेरिंग कॉलेज आज तक नहीं है मेडिकल कॉलेज आज तक नहीं है त्राइबल एरिया है इतने जड़र जितने बेटे उसमे 90% किसान है लेकिन पुछला इनके बेटे अगरी कल्चर करते हैं क्योंकि एकरी कल्चर कोलेज थी नहीं है고 सिटनी knowing और में पीजे से हम कुछ लोगों की बात जाना चाहेंगे कि क्या यहाँ पर, क्या यहाँ पर मेडिकल कॉलेज की सुविधा मिल रही है, क्या यहाँ पर एंजिनियरिंग कॉलेज की सुविधा मिल रही है? कोई कोई कोलेज नी है, ना मेडिकल है, ना इंजिनेरिंग है, यहां से इंदोर जा रहे हैं लड़के, विदीषा जा रहे हैं, मैं खुद विदीषा से पढ़के आया हूँ, कोई कोलेज के उस होगात यहां, कांग्रेश और भाजपा, दोनों सिक्छा, स्वास्त और नहीं हो तो प्लाण करoty को साथ है तो कहो सो paid those business आंपrüन फोले या फॉस छोल लेमडिक फांग्रेश का फोलन गेने कोले मेडिकल को टो लेचो हाँ बना है है हर साल बोलते हैं और ही बाँ दो doesn't करसूने गैस अनुषकिंप करनेल बंद करी अ कोलेज यह बंद करें तो सिक्षा इस तरव सुनिया है कई ना कई विजेवी कांग्रेस का जोल है यहां दिवासी के आज विधार ना चाहेंगे कि क्या यहां पर शिक्षा की स्थिति कैसी हमने सुनाई कि फैकल्टीज भी यहां से इंडॉर्ट आ रही है मैं सरल सब्दों में एक सबाल बुशना चाहूंगा मोजिदा सरकार से सुनिये का आपको भी समझ आएगा सायथ 2015 और 16 में कैंबिनेट में इंजिरिंग कॉलेज पास हुआ था इंदोर हमदावार तरोर पर जबीन बैलेट मेंड हुआ था अभी तक के बीजेपी सरकान ने क्य सबसे पहले तो मुख्य मची तरे महलाओ का समान क्या मान समय और अभी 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 इन्होंने इल्जाम लगाए कि हरके नहीं नहीं है रहे लाज खुल गया अभी इप्लाइन में है अभी घुष्ट ओगी साथ करोड की बिल्डिंग बंके तयारी चल के देख लीजे कांगरेसरे वाले को बचलों चैनलों ती जाता हूं है कि 7 करोड की बिल्डिंग मंके तयारी और नहीं पाइप्लाइन के अंतर एक्रिकल्टर चालारे जाने वाला और मुख्यमंत्री जी ने घुष्टा कर दिये कि मेडिकल का ले जाने वाला यहां पर शिक्षा भोत इस्तर पहर यहां पर और यहां पर किस मुद्दे पर शिक्षा के मुद्दा चल रहा है उस पर क्या करती है नल जोल योजना वो गंद्वानी विधान सभा में क्या है कि 15 भी लागू नहीं होने देता उमंग सिंगार विधाये और 6-6 महीने तक गायव रहता आध तक भी पता ने चलता कि विधाये कहां पर रहता है ना तो कई जीले की योजने के कोई बेटक में जाता ना कोई दिल्ली भोपाल विधाम सभा में जाता है और आम आदमी से हम जान यहां पर इस शेत्र में जहां पर अपन बेठे हैं विधान सभा में यहां पर पानी की जो वेवस्ता होना चाहिए विरेंद कुमार सकलेचा की सरकार में नर्वदा को मालवा में लाने की बात हुई थी वो अभी तक चल रहे हैं क्या आपके बच्चे को शिक्षा सही बराबर मिल रही है और वेरे बच्चे का सेंटरल मेटिवेशन वादा और शिक्षा के मामले में कोई कमी नहीं है सभी अच्छे तरे से शिक्षा मिल रही है जी हाँ शिक्षा के छेत्रे में काफी काम हुए, सबसे बड़ी बात यहाँ पर सोगात मिली है हमारी विधाजी के दोरा, LLB कॉलेज चालू हुआ, लाउ कॉलेज चालू हुआ, बहुत बड़ी बात है धार शेहर के लिए हमने सुना है कि धार ऐसी जगे है जहाँ पर सोनोग्राफी मशीन एक ही है और वो भी खराब पड़ी है, तो मैं यहाँ के कुछ लोगों से जानना चाहूंगी, कि क्या यहाँ पर स्वास्त की जो सेवाएं मिल रही है वो सही रूप से मिल रही है या नही है स्वास्त की सेवाएं धार जिले में बिलकुल नगणने के रूप में है, मेरे विधान सबा छेत्र नाल्चा और धरमपुरी धामनोद में धामनोद एक्सिडेंटल जोन होने के कारण, महाँ पे नहीं कोई उचीत मसीन है, नहीं कोई अट्रामा सेंटर है, नहीं कोई धरमपुरी में मेहलारों की विसनस नहीं है, और जो एक्सिडेंट घाट, गनेज घाट, जो एक्सिडेंटल घाट है, बलेक स्पार्ट बनावा विधान सबा में कई बार कोश्चन उटे, बाकि आज तक महां की उचीक व्यवस्ता नहीं हुए, नि धरमपुरी, नि धामनो धिला अस्पताल यहां पर भी, धिला मुक्यालाई पर आपर डर नहीं है, धिला मुक्यालाई पर डाक्टरों की कमी है, यह इस्तिती है कि इन्हों ने वर्षों से CT scan machine वा गोशना कर रखी थी, उसको चालू करवाने के लिए मेको अंशन करना पड़ा, सोनोग्राफी मशीन हैं, पर रेडियो लाजिस्ट आज दिनांग तक भोज हॉस्पिटल में इनके नहीं है, अब आप बताइए, आप खुद एक महिला है, क्या आपको नहीं लगता है कि महिला उत्पीडन के कारण वहां पर जो डॉक्टर है, वो सही होनी चाहिए, या फिर वहां पर सोनोग्र स्वास्थ के शेत्र में देश के प्रदान मंत्री नरेन मोदी जी ने जो काम क्या है आईश्मान कार्ड बना कर, वेसे ही हमारे धार जिले में 11,34,000 लोगों के आईश्मान कार्ड बने हैं, पांस लाक रुपे का इलाज, यहां बेठें मेरे ख्याल से 100% के आईश्मान कार् स्वास्थ के सेत्र में कोई प्रश्न नहीं लगा सकता क्योंकि देश के प्रदार मंत्री ने स्वास्थ की कमी है? कोई कमी नहीं है सभी एक्सपट्स यहां पर है यहां सुभेस लेके साम तक पांट न वह जांट यहां जाती और पचाम पूसरे गराब आपक़ करें अगर पाध करें तो आप बदनावर में एक मुझट इतना बड़ा जो हब बन रहा है उससे रोजगार Mr. बिल्कुल मिलेगा और इन लोगोंने क्या अप से जानना चाहूंगी कि आप क्या ख़ें रोजगार तो नहीं है फेक्ट्री आरही है वागी वागी दिरू जो युवार लोग हमारे पढ़े लिके हैं उनको को रोजगार नहीं रहे हैं और विकास की जो बात करने सब किया है मेरा हिकेना है कि 3035 का अनन का दिया है 3035 को 1904 में राजू गादी तेगी थी वाभी अब हैसाथ मोजूद हैं उनसे जानने चाहेंगे कि क्या आपको लगता है बतनावर में जो योजने शुरूरी उससे रोजगार मिलेगा मेडम ये क्या करते हैं जो अच्छे अच्छी फेक्ट्रियां रहती है वो दूसरे जीलों को द छेतर है धार के युवा फिर भी बेरोजगार हैं धार के युवाओं के बारे में सोचने वाला कोई नहीं और किसान में किसान की बात करूं तो अन्य जीलों में नर्बदा का पानी आ चुका है यहां पर योजना आपनी पर आज तक नर्बदा का पानी नहीं आया कि उनका क्या मत है क्या हुने लगता है कि बतावर में जो खुल रहा है वहां पर जो योजना शुरूरी उससे यहां के लोगों को रोजगार मिलेगा बिल्कुल भी नहीं मिला रोजगार में खुद बेरोजगार हूं मैं कूद पर बेरोजगार मिलता तो मुझे भी पितनों को रोजगार मिलना है यहां पर देख से लांते युगा यह वज्यते आँ चंपनी तो यहां पर लोगों को रोजगार की बात करती है लेकिन मत्यप्रदेश में सबसे ज्यादा बेरोजगारी मत्यप्रदेश में है बाजपा और कांग्रेश दोनों से पुछना चाहता हूँ मेडम ये धरात अली और बुनियादी समझ स्याओं को छोड़के भालतु बातों बर्गलाने कोशिस क्यों करते हैं कि दहार में सिख्चा का इस्तर सुन्य है यहां पर हजारो सिक्षक विहीं ने धार और अपने नालचा बलाग और पितंबूर सेक्टर में आज भी अतिस सिखचक है लेकिन सिख्चा पर इनका द्यान नी बेरोजगारों पर इसका द्यान नी तो जैसे हमने देगा यहां पर हम कुछ लोगों से पूछेंगे कि क्या आप कहेंगे इस बारे में हम अगले बुद्दे पर जाएंगी तो बिरुजदारी के विशे पर मैं यह कहूंगा कि वर्तमान में आज आरक्षक भरती शिक्षक भरती जितनी भरतियां हो रही है वो सब भरतिया चालू हुए उसमें कई बच्चे भरती हो भी रहें लेकिन अभी आपको में बता दू शिक्षा के शेतर में 13 सीम राइज मतब धार जिले में खोले गए हैं और जो 27-27 करोड की लागत के हैं वर्तमान में जितने भी हमारे विरोजगार युवास आती हैं यदि वो मेरा प्रस्थ ने बाजपपा जिलाद्थ को शवकूंत मेरा प्रस्थ ने और मेरी माता है वहने बेठी हैं में उनका वह संबान करता हूं उन से फेस्लिए कि माननी मुख्यमंतरीजी को चुनाओं के पाच महीने पेले ही माता है बेहनों की फिक्र क्यों आई और धर जितनी भी योजना है पाच-छे महीने पेले ही क्यों करी यह प्रस्ट में मेरा इंसे पुछे क्या कहेंगे सवाल जो उठाए उस पेले से महलों का सम्मान करते के लाड़ी लक्षमी भेंडा आज अब हम तो जो करते हैं वो कहते हैं आप से जानना चाहेंगे कि क्यों ऐसा सवाल उठाए कि पांच महीने पहले ही सीएम को महिलाओं की फिक्र क्यों हुई यह लोग इस तरह की बात ना करें तो जादा च्छा रहेगा क्योंकि यह खुछ जानते हैं कि इनके उसमें क्या हुआ क्या नहीं हुआ इनी के पंद्रा मैने के शाशनकाल में हल्दी और महन्दी लगी वी बेटियों की शादी कलेक्टर के द्वारा दबाव देके कैंसल करवा दी गई तो यह लोग यदि महिला और कन्या के बात ना करता तो ज़्यादा चाहें जाएंगे कि योजगार ना ज्यान योजना वाली जो बात है मानि कमल्लाजी की जब सरकार थी उस समय मानि कमल्लाजी ने इकाउन हजार रुपे कन्याओं को देने की बात करी थी सब्सक्राइब नहीं की गई सब्सक्राइब के पास बचाईए तो करेंगे क्या आपको लगता है कि योजना बंद की गई थी कॉंग्रेस ने जान करके कि ःचाः बेञा कुछके कि थी मैलाओं नहीं कि पूंबारकर नहीं करा हाज माननी मुख्य मंत्री जी ने सारी योजना है लागू की है और बेहनों के लिए बैटीयों के लिए बाता के लिए कसुछ करते लिए कि सरकार पहले वश्तन बद्दती आज भी और आगे भी रहेगी और रही बात नारीयों के संवान की तो यह यह जो संवान निधी के रूप में नारीयों को एक बेहतर सुरक्षा संवान, उनको मिले मद्धि प्रदेश में जिस तरीके से कमल नाजी ने जो नारी सम्मान योजिना की शुरुवात की है भारती जनता पार्टी की जो मुख्य मंत्री सरकार है कमल शिवराज सिंग बोखला कर उनकी बोखला हट के कारण ही जितने जनित के मुद्दे मेरा एक सवाल बीजेपी से है कि क्यों यहां पर इतने समय ने सुविधा पर काम चल रहा है वह आज तक भी चल ही रहा है अभी उसके पार जो रुकिये पूछ ने हूँ उसके बाद भी हाँ पर जो है अभी आभी कार्य में पूरा नहीं किया गया है अभी जिस प्रकार से कोरोना काल आया था चलते कोरोना काल में भी रेलवे का काम बन नहीं हुआ और अभी जिस प्रकार से रेलवे की 1600 करोड का जो मद केंदर सरकार से आया और 2024 तक आपको धार जिले में दुरुत गती से रेलवे दोड़ती दिखाई देगी ये केंद्र की नरेन मोधी जी की सरकार का संकल पर ये जल्दी पूरा है। पीजेपी भी बहुत समय से कर रही है लेकिन अभी भी उसका कुछ नतीजा हमें निकल के दिख नहीं रहा है। इस मामले में क्या कहेंगे हमको इसका जवाब चाहिए। पुछो ना में बता राव। मेडम मेरे कोशन दोनु पार्टी से यह ट्राविल छेत रहे हैं आदिवासियों का लेकिन आदिवासियों के मुद्ध्या दोनु पार्टी के लिए नेतानी उटाते हैं और इसके मुद्धा सिर्फ जहेस उटाती है दोनु पार्टी सिर्फ बोर्ट के लिए यह सवाल है इनका सपोर्ट कॉंग्रेस से था ठीक है इनने का सपोर्ट को सपोर्ट कियो नहीं मिला है लोगों को अभी ता कि आपा जो चीज ना वादा किया था वो पूरा क्यों नहीं हुआ मांगलिक भवन के लिए माने मुख्ध मंत्री से डेपोडेशन मिला था वो कारवाई प्रकिर्या में प्रशली थे वर्तमान में आदिवाई समाज के विकास की अधी बात करें टंटिया मामा जंद करांतिकारों की बात करें क्यों नहीं मिला कारण? मांगलिक भवन क्यों नहीं मिला? कॉंग्रेस बीजेपी सहे जयेस और आम आपनी पार्टी के साथ सथ यहां पर आम चुनता भी मौजूद थी जिन्हों ने अपने मन की बात यहां पर रखी है इससे अगामी चुनाव क्या रूप लेने वाले धार में वह हम देख सके हैं और यह जो चौपाल थी आज हमारी है सबाब तो कि कल मुलतात होगी आपकी 36 गार में तब तक किलाब बन रहे हैं IBC 24 के साथ